सूजी का हल्वा ne, सूजी का हल्वा बनने एक कटोडि जितनी सूजी लिया उतनी ही मैंने चीनी लिया उतना ही मैंने घीळिया है और इसका हम तीन कटोडि पानी लेंगे और यह मैंने कुछ किसमिस लिये हैं इनको मैंने दो के पानी में बिगो कर अच्छी तरह रख लिया था इलाइची का पाउडर लिया है और यह कुछ कटेवे ड्राइपूट लिये हैं तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं अब मैंने गैस ओन कर लिये हैं और गैस की फ्लेम अभी हम लो रखेंगे और इसके अंदर हम सूजी डालके सूजी को हलका सा भून लेंगे अभी हम इसके अंदर घी नहीं डालेंगे पहले हम सूजी को हलका गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भून लेते हैं अब यह देखिए हमाई सूजी भुन कर तयार हो गए इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसे भुनने में मुझे 2-3 मिनट लगे हैं अब मैं इसके अंदर अपना गी एड़ करूंगी अगर हम इस तरह पहले सूजी को बिना घी के भुन लेते हैं तो हमारा घी इसमें कम लगता है अब घी डालने के बाद में इसको 1-1.5 मिनट और पकाऊंगे यह देखे हमाई सूजी भुनकर तयार हो गई है और जितना मैंने घी लिया था तो